नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। यहाँ पे हम लोग चंगेज खान यानी Genghis Khan जिसको कहा जाता है, इसके बारे में बात करेंगे। Genghis Khan का जो जन्म था वो हुआ है लगभग 1162 एडी, ग्यारह सौ बासठ एडी में। जो प्रेजेंट डे मंगोलिया का नॉर्दर्न हिस्सा है, वहां पे उनून नदी के किनारे एक जगह पे Genghis Khan का जन्म हुआ था। देखिए, कुछ लोग जिंदगी में ऐसे होते हैं जो अपना नाम बना जाते हैं। One of those persons is Genghis Khan. इनका नाम क्या था शुरुआती? Temujin, ठीक है ना। ये येसुजेई नाम के एक चीफटेन थे कियात ग्रुप के। कियात क्या था? It was a group of families related to Borjigid clan. तो बोर्जी गिद क्लैन के अंदर बहुत सारी अलग-अलग फैमिलीज थी, इसमें से एक फैमिली थी कियात, उसके चीफ थे येसुगुई, उसी का बेटा था Temujin, ठीक है। इनके जो फादर थे Temujin के, Genghis Khan के, इनकी मौत हो गई थी, इनको मार दिया गया था बहुत ही छोटी एज पे। और इनकी जो मदर थी ऑल एंड ओके, इन्होंने Temujin को बड़ा किया और बहुत मुश्किल से बना किया। Temujin उसके भाई स्टेप ब्रदर्स को बड़ी मुश्किल से पाला इनकी मां ने। और उसके बाद देखोगे जैसे जैसे ये बड़े होते गए तो देखिए इनकी फैमिली के अंदर ही बहुत सारे छोटे मोटे डिस्प्यूट्स थे, इंटर क्लैन डिस्प्यूट्स बहुत ज्यादा थे, ठीक है ना। तो कहते हैं ना कि एक छोटे से राज के लिए ही बहुत सारी कभी-कभी पॉलिटिक्स हो जाती है। तो इसके लिए देखो कई बार Temujin को कैप्चर कर लिया गया, गुलाम बना लिया गया, इनकी शादी हुई, इनकी वाइफ थी बोर्ते, उसको किडनैप कर लिया गया, इन्होंने लड़ लड़ के जैसे तैसे अपनी वाइफ को छुड़ाया। तो शुरुआती समय Temujin का काफी मुश्किल रहा है। कहते हैं ना कि किसी एक इंडिविजुअल को मुश्किल कंडीशन में फेंक दो तो या तो वो मर ही जाएगा या वो हीरो बन के बाहर आएगा। कुछ ऐसा ही हुआ यहाँ पे Temujin के साथ। इतनी मुश्किल पड़ी इनको, लेकिन उसके बाद भी हार नहीं मानी उन्होंने। ये बात तो देखो Genghis Khan की तारीफ करनी पड़ेगी, कितना भी क्रूअल आदमी हो, लेकिन भाई जो चीज उसने अचीव की है इसके लिए तो उसको तारीफ करनी पड़ेगी। बहुत हार्डशिप थी, उस समय का जमाना भी बहुत क्रूअल था। यहाँ पे इसने कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स बनाए। एक आदमी था बोघुरचू नाम का, ये इनका पहला अलाई था, लंबे समय तक इनका ट्रस्टेड फ्रेंड रहा। फिर जमूका करके इसका ब्लड ब्रदर था, ओके, एक दूसरा इसका अलाई था ये। Temujin ने पुराने ओल्ड अलायंसेस रिस्टोर किए, जैसे केरेती फैमिली के साथ, तुगरिल ओंग खान के साथ, इन सब के साथ यहाँ पे Temujin ने रिश्ते स्थापित किए। देखिए इंटरनल पॉलिटिक्स बहुत थी इनके क्लैन में, इंटर क्लैन में, फैमिली में पॉलिटिक्स बहुत थी। तो जब पॉलिटिक्स ज्यादा होती है तो आपको अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप का हिस्सा बनाना है। तो एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप बनाने के लिए उन्होंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लोगों के साथ दोस्ती की। 1180s में और 1190s में आप कह सकते हो लगभग 18 से 28 साल, 30 साल की उम्र में Temujin ओंग खान के अलाई रहे और बाद में इन्होंने जमूका को हराया। सोचिए जमूका एक समय पे इनका दोस्त हुआ करता था, इनका ब्लड ब्रदर था, बाद में जमूका इनके अगेंस्ट हो गया, इनसे लड़ने लगा। तो जमूका को हराने के लिए इन्होंने बहुत सारे और अलायंसेस करने लगे। जमूका को हराने के बाद Temujin को यह समझ में आया कि भाई अब मैं बाकी ट्राइब्स के ऊपर कंट्रोल कर सकता हूं। सबसे पहले Temujin ने नंबर लगाया किसका? ततार। ततार वो ट्राइब थी जिसने Temujin के फादर को मारा था।
फिर केरेतीस, ओंग, ये सब वो ट्राइब्स थी। देखिए अलग अलग ट्राइब्स थी, ये अलग अलग ट्राइब्स अपने अपने इलाके में एक्टिव थी। देखो आप हमारे यहाँ पे क्या था, चोला, चेरा, पंड्या, राष्ट्रकूटा, होयसला, ठीक है ना, कालाचूरी, ये सब क्या करते थे, एक दूसरे के इलाके पे कंट्रोल करते थे, ज्यादा से ज्यादा हिस्सा कब्जाने की कोशिश करते थे। यही मंगोलों में था, अलग अलग ट्राइब्स थी, आसपास के इलाके में इनका कंट्रोल था, एक ट्राइब ने दूसरे को हरा दिया तो दूसरे ट्राइब के इलाके पे कब्जा कर लिया। तो ये चीज यहाँ पे भी होती थी। ओके, फिर आप देखोगे the final defeat of Naiman people and the powerful Jamukha in 1206 left Temujin as the dominant personality in the politics of steppe land, a position that was recognized at an assembly of Mongol chieftains Kuriltai, where he was proclaimed the great Khan of the Mongols. अब बड़े-बड़े इलाकों में जो राइवल ट्राइब्स थी इनका राज था। एक एक करके इन राइवल ट्राइब्स को हराया किसने, Temujin ने। और एक समय ऐसा आया कि सबसे इंपॉर्टेंट चीफटेन, सबसे इंपॉर्टेंट सरदार बन के उभरा यहां पे Temujin. चीफटेन को मंगोल में कुरुलताई कहा जाता है, करुलताई, कुरिलताई कह लीजिए, यहां लिखा हुआ Q U R I L T A I. तो ये कुरिलताई था, सबसे पावरफुल कुरिलताई, ठीक है भाई। और इसलिए इसको बोला गया the great Khan of the Mongols. Genghis Khan इसको टाइटल दिया गया, इसको यूनिवर्सल खान, ओशनिक खान भी कहा जाता है, यूनिवर्सल रूलर भी कहा जाता है। अच्छा, 1206 में, अच्छा एक चीज, असेंबली ऑफ मंगोल चीफटेन्स को कुरुलताई कहते हैं, मतलब मंगोल चीफटेन्स मिलके कहीं बैठ के बातचीत की तो उसको कुरुलताई कहा जाता है। तो ये जो असेंबली हुई थी 1206 की, जिसमें Genghis Khan को सबसे इंपॉर्टेंट रूलर बोला गया ये मंगोल ट्राइब्स के बीच में, इससे पहले अगर आप देखोगे तो मंगोल लोगों को एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लेके आना, उनको एक इफेक्टिव डिसिप्लिन मिलिट्री फोर्स में बदलना, इस चीज में सक्सेसफुल रहा था कौन, Genghis Khan. इसीलिए Genghis Khan की इंपॉर्टेंस पे इतना फोकस किया गया। Genghis Khan इतनी सारी ट्राइब्स को किसके दम पे हरा पाया, उन लोगों के दम पे हरा पाया जो किसकी आर्मी में थे और इसके बिहाफ पे बाकी लोगों से लड़ने के लिए तैयार थे। तो इस कंटेक्स्ट में जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन कैपेबिलिटी बताई गई है चंगेज खान की, वो जबरदस्त बताई गई है, ठीक है। अब जब मंगोलिया के एक बड़े इलाके पे सारी ट्राइब्स को हरा के मंगोलिया का रूलर बना चंगेज खान, उसके बाद एक रूलर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, एक्सपेंशन। समझ गए? चंगेज खान ने अपने बचपन में एक ऐसा समय देखा था जब सब इसको दबाने की कोशिश कर रहे थे। अब वो रूलर था, उसको पता है कि मैं रूलर तब तक हूं जब मैं अपने आप को एक्सपेंड करूंगा, अगर मैं अपनी ही डोमिनियन में शांत बैठ पाऊंगा तो हो गया काम। तो इसलिए देखोगे कि सबसे पहला कंसर्न क्या था चंगेज खान का कि भाई चाइना के ऊपर कब्जा करूंगा। उस समय पे चाइना तीन भागों में बटा हुआ था। एक तो थे Hisi Xia people of Tibetan origin in north west provinces, दूसरे थे Jurchen whose Qin dynasty ruled north China from Peking, और तीसरी थी Sung dynasty who controlled south China. अगर आप इसको पर्टिकुलर नक्शे में देखें, तो यहाँ पे जो तिब्बत का इलाका है इसको हटा दो, ये नहीं है। ओवरऑल चाइना का एक तो आप कह लीजिए नॉर्थ वेस्ट हिस्सा हो गया, दूसरा इधर नॉर्थ वाला हिस्सा, तीसरा साउदर्न चाइना। ये तीन अलग अलग इलाके थे उस समय की चाइना के, जिसके ऊपर कब्जाना चाहता था कौन? आपका चंगेज खान। तो चंगेज खान का टारगेट था कि चाइना का एक बड़े इलाके पे हम कब्जा करें। ठीक है भाई, देखते हैं ये कब्जा कर पाएगा क्या। भाई बहुत हद तक तो ये चाइना के अंदर एंट्री मारेगा। ओके, आप देखो मंगोलों ने चाइना के अंदर जो इंट्रूजन किया है ना, लंबे समय तक ये इंट्रूजन चला है। 1209 में अगर आप देखो, ये जो हिसी हिसाई था जो कि चाइना के नॉर्थ वेस्ट में राज करता था, ये हारा। जो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना थी, जो कि नोमैडिक एक्सपेंशन को रोकने के लिए बनी थी, मंगोलिक एक्सपेंशन को रोकने के लिए बनी थी, 1213 में ये ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को ब्रीच कर दिया। मतलब ग्रेट वॉल ऑफ चाइना क्यों बनाई गई थी कि भाई ओवरऑल मंगोल चाइना में ना घुस पाए। ठीक है, अब ये जो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना थी, इसके ऊपर सिपाही तैनात थे, लगातार इस ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को गार्ड करते थे। ओके, ये ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के सिपाहियों को हरा के, तोड़ के क्या किया कि ये मंगोल चाइना के अंदर घुस गए। पैकिंग के ऊपर 1215 में मंगोलों का कब्जा हो गया। ठीक है, और 1234 तक ये जो मंगोल्स थे ये आपका इंट्रूजन करते रहे चाइना के अंदर। लेकिन जितना कुछ भी 1216 तक कर पाया यहां पे Genghis Khan, वो उससे सेटिस्फाइड था। देखिए Genghis Khan चाइना के अंदर घुस के एक बड़ा इलाका कब्जा चुका था। अब Genghis Khan चाइना पूरा जीतने के बजाय फोकस करने के अलावा वो वापस आ गया। जो भी Genghis Khan के आप कह लो सबॉर्डिनेट्स थे, अपने सबॉर्डिनेट्स को उसने बोला कि ठीक है भाई जाओ तुम इतनी आर्मी लो, चाइना में अपने एक्सपेंशन को जारी रखो। और 1216 में चंगेज खान मंगोलिया वापस आ गया। उसको लगा कि ठीक है भाई चाइना में जितना मुझे कब्जाना था मैं कब्जा चुका हूं, अब मैं दूसरी तरफ घुसूंगा। दूसरी तरफ कहां घुसूंगा? तो भाई अगर ये मंगोलिया है, मैं थोड़ा सा इसको मिटा देता हूं तो क्लियर होगा। अगर ये मंगोलिया है, नीचे चाइना है, चाइना के नॉर्दर्न इलाके में घुस के कब्जा कर लिया चंगेज खान ने, फिर अपने सबॉर्डिनेट्स को छोड़ दिया, बोला बाकी चाइना कब्जा करो। तो अब किस तरफ जाएगा चंगेज खान? अब वो जाएगा वेस्टर्न साइड पे। ठीक है ना। 1218 में आफ्टर द डिफीट इन 1218 of Kara Khitai who control the Tian Shan mountains north west of China, Mongol dominions reached Amu Darya. Amu Darya नदी तक पहुंच गए कौन? मंगोल। तियन शान के इलाके में काराखिता नाम का एक रूलर होता था, उसको यहां पर हराया। फिर भाई ट्रांसॉक्सियाना के ऊपर कब्जा किया। फिर ख्वारज़म नाम की जो जगह थी इसके ऊपर कब्जा किया। ख्वारज़म का रूलर हुआ करता था सुल्तान मोहम्मद।
सुल्तान मोहम्मद के पास पहले Genghis Khan ने मंगोल अनवॉयस को भेजा। उस समय क्या होता है कि जो मंगोल थे, जैसे Genghis Khan ने दो तीन अपने सिपह सलारों को बोला कि तुम जाओ और ये जो ख्वारिज्म का रूलर है सुल्तान महमूद, इससे जाके कहो सुल्तान मोहम्मद से कि मेरे सामने घुटने टेढ़ दो, नहीं तुमको मार दूंगा। अब ओवरऑल जैसे 300 में होता है ना कि वो पर्शियन किंग अपने एम्बेसडर्स को भेजता है किसके पास, ये ग्रीक्स के पास, कि जाओ भाई इनसे बोलो कि सरेंडर कर दो। वो ग्रीक उसको लात मार के कुएं में फेंक देता है, अगर आपने 300 देख रखी हो तो। सेकंड पार्ट वाली है शायद, सेकंड पार्ट है फर्स्ट पार्ट, एक बार देख लेना, फर्स्ट पार्ट में था ये। तो उसी प्रकार से ये जो Genghis Khan था, इसने अपने एम्बेसडर को भेजा किसके पास, सुल्तान मोहम्मद के पास। और सुल्तान मोहम्मद कहां का राजा था, ख्वारिज्म का। सुल्तान मोहम्मद से बोला सरेंडर कर दो, मेरे अधीन आ जाओ। सुल्तान मोहम्मद ने सरेंडर करने से मना कर दिया। उल्टे जो मंगोल अनवॉयस थे उनको मार डाला। अब इस बात पे दिमाग घूम गया किसका, Genghis Khan का। Genghis Khan की यहां पे ईगो हर्ट कर गई थी। तो भैया 1219 से लेके 1221 ख्वारिज्म और आसपास के इलाके में जो बवाल मचाया है किसने, Genghis Khan ने। Otrar, Bukhara, Samarkand, Balkh, Gurganj, Merv, Nishapur, Herat, ये सब मंगोलों के कब्जों के अंदर आ गए। जिसने मंगोलों के सामने घुटने टेक दिए उनके खिलाफ कम अत्याचार किया, और जिसने थोड़ा सा भी यहां पे रेजिस्ट किया, जिस जगह की आर्मी ने थोड़ा सा भी मंगोलों के साथ लड़ाई की, वहां तो कतई बवाल मचा दिया। बिल्कुल क्रुएलिटी की कोई हद ही नहीं थी। मतलब कि आप देखो कि अगर किसी एक पर्टिकुलर जगह ने मंगोल अथॉरिटी को रेजिस्ट किया, जैसे फॉर एग्जांपल सुल्तान मोहम्मद ने क्या किया कि Genghis Khan के जो एनवॉयस थे उनको मरवा दिया। फिर भाई एक मंगोल प्रोविंस था उसको निशापुर में मार दिया गया। तो मंगोल प्रोविंस जब निशापुर में मरा, Genghis Khan का इतना दिमाग खराब हो गया कि उसने अपने सोल्जर्स को बोला कि निशापुर को बिल्कुल कब्रिस्तान बना दो, ऐसा तबाही मचाओ कि खेती के लिए जो जमीन होती है ना बिल्कुल वैसा दिखने लगे निशापुर। ऐसा मार काट, ऐसा कत्ल, मतलब कुत्ते बिल्ली तक को भी यहां पे जिंदा नहीं छोड़ा गया। इस हिसाब से ऑनस्लॉट किया यहां पे किसने, चंगेज खान ने। तो आप समझ सकते हो कि चंगेज खान कितना रुथलेस इंसान होगा। और मंगोल डिस्ट्रक्शन की जब बात की जाती है ह्यूमन टर्म्स में, तो ये नंबर सुन के तो दिमाग ही खराब हो जाएगा भाई। किस हद तक लोग मारे हैं चंगेज खान ने अपने कैंपेन्स में। निशापुर में 1222 में जब अटैक किया चंगेज खान ने, सत्रह लाख सैंतालीस हजार लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया। हेरात में 1222 में जब कब्जा किया चंगेज खान ने, 16 लाख लोगों को मार दिया गया। बगदाद में बारह सौ अट्ठावन में जब कब्जा हुआ मंगोलों का, 8 लाख लोगों को मार दिया गया। नासा में कब्जा हुआ, सत्तर हजार मार दिए गए। बैहाक में सत्तर हजार, तुन नाम की जगह है कोहिस्तान प्रोविंस में बारह हजार लोगों को मार दिए गए। आप बोलोगे कि भाई इस प्रकार की काउंटिंग आप कैसे कर सकते हो? तो काउंटिंग करने के लिए ऑब्वियस सी बात है कुछ क्रॉनिकलर्स थे जिन्होंने उस समय के रिकॉर्ड्स को लिखा है, तो जो भी वहां पे अथॉरिटीज थी वो अथॉरिटीज एक एक दिन में काउंटिंग करती थी, एक एक दिन में एक एक लाख शव गिने जाते थे और फाइनली नंबर निकल के आता था। बहुत हद तक ये जो नंबर है ये जेन्युइन है। सच में चंगेज खान को मारने में सोचता नहीं था वो, कहता मारो मारो, ठीक है ना, किसी को मार के ज्यादा सोचना नहीं है, जिसने मेरे खिलाफ आवाज उठाई वो मरेगा। सिंपल लॉजिक था Genghis Khan का, मतलब इस हद तक वो बारबेरियन था, समझ गए। फिर जो सुल्तान मोहम्मद था जिसने ख्वारज़म में आए हुए मंगोल एनवॉयस को मार दिया था, इसको मंगोल फोर्सेस दौड़ा दौड़ा के भगा रही थी। अजरबैजान भाग गया ये, रशियन फोर्सेस को क्रीमिया में हराया मंगोलों ने, कैस्पियन सी को चारों तरफ से घेर लिया। जो सुल्तान मोहम्मद का बेटा था ना जलालुद्दीन, ये भाग के पहुंचा अफगानिस्तान और सिंध में, यहां तक पहुंच गया कौन? Genghis Khan. बोला कि तेरे को मार के ही जाऊंगा। Genghis Khan ऑलमोस्ट इंदस नदी के किनारे पहुंच चुका था। अब अगर ये इंडिया है, इंदस नदी पे खड़ा है Genghis Khan. Genghis Khan का मूड है कि एक काम करते हैं, नॉर्थ इंडिया से होते हुए नॉर्थ ईस्ट इंडिया की तरफ चलते हैं और यहां से वापस लौटेंगे मंगोलिया जाने के लिए। ये Genghis Khan का प्लान था। लेकिन चूंकि नॉर्थ इंडिया में गर्मी बहुत पड़ती है, जो नेचुरल हैबिटाट था इसकी आदत नहीं थी इन मंगोलों को, मंगोलों को ठंडी जगहों की आदत थी, ठीक है ना, गर्मियों में थोड़ी बीमारियां भी ज्यादा पनपती हैं। और इल पोर्टेंट्स, इल पोर्टेंट्स मतलब कि अब उस समय पे Genghis Khan के साथ भी बड़े प्रकार के फिलोसोफर्स, मिस्टिसिज्म वाले लोग रहते थे। उसने भविष्यवाणी कर दी कि इधर से जाओगे तो कोई बहुत बड़ी नेचुरल कैलेमिटी आ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इसके चलते Genghis Khan ने अपना मूड बदल दिया और उसने नॉर्थ इंडिया में ऑफिशियली एंट्री नहीं मारी। मार जाता तो कतई बवाल होना था। Genghis Khan की मृत्यु हो गई 1227 एडी में। पूरी जिंदगी उसकी मिलिट्री कॉम्बैट में निकल गई। जन्म उसका हुआ था ग्यारह सौ सड़सठ में, मृत्यु हुई बारह सौ सत्ताईस में। लगभग 60 साल की उम्र तक वो जिंदा रहा, बट राजाओं की तरह रहा। शुरुआत में भाई देखो उसने बहुत प्रॉब्लम झेली है, लेकिन उसके बाद एक एस्टाउंडिंग मिलिट्री लीडर की तरह सामने आया। जबरदस्त इनोवेशन की कैपेबिलिटी थी उसके अंदर। स्टेपी कॉम्बैट को इसने इतनी जबरदस्त मिलिट्री स्ट्रेटजी दी कि भाई ये मंगोल पूरी दुनिया में छा गए। उसने मंगोल्स को भी रिक्रूट किया, टर्क्स को भी रिक्रूट किया। उसकी आर्मी की मोबिलिटी बड़ी जबरदस्त थी। ये जो कैवलरी यहां पे डेवलप की थी Genghis Khan ने, तो इस कैवलरी के पास बड़ी खास बात थी कि ये घोड़, घोड़े पर बैठते थे, घोड़ा चल रहा है टिकडिक टिकडिक, और चलते हुए घोड़ों पे ये अपने तीर से बाण मार रहे हैं। मतलब आर्चरी की जो इनकी कैपेबिलिटी थी वो चलते हुए घोड़े पे भी थी, और वो और आप कह लो कि पॉलिश हो गई थी, जो कि रेगुलरली हंटिंग एक्सपेडिशंस पे जाते थे। जब ये जंग नहीं कर रहे होते थे, लड़ाई नहीं कर रहे होते थे, तो हंटिंग के समय पे ये अपनी मिलिट्री स्ट्रेटजीज को डेवलप करते रहते थे। स्टेपी कैवलरी बहुत तेज थी, क्योंकि वो बहुत हल्की थी। स्टेपी कैवलरी वाले बहुत ज्यादा हथियार या उल्टी सीधी चीजें अपने ऊपर बांध के नहीं चलते थे, इसलिए ये तेज चलते थे। इनके पास नंबर ऑफ घोड़े ज्यादा थे, जिस इलाके में रहते थे उस टेरेन की इनको जबरदस्त नॉलेज थी।
और सबसे खास बात यह थी कि कितना भी गंदा वेदर हो, ये उसमें भी नहीं रुकते थे। जैसे फॉर एग्जांपल फ्रीजिंग टेम्परेचर है माइनस बीस, माइनस तीस, माइनस चालीस, ये जिस इलाके में राज कर रहे थे ना वहां पे माइनस तीस चालीस टेम्परेचर जाना कोई बड़ी बात नहीं थी। तो विंटर में आदमी घर के अंदर बैठता है, पूरी लेके फ्रीज हो जाती थी, तो लेक फ्रीज हो जाती थी तो उनको एक अपॉर्चुनिटी लगती थी। वैसे लेक क्रॉस करने में बोट लानी पड़ेगी, लेक फ्रीज हो गई तो उसके ऊपर ही घोड़े दौड़ा दिए, मतलब इस प्रकार के लोग थे यहाँ पे ये लोग, समझ गए। अच्छा, चूंकि Genghis Khan की आर्मी नोमैडिक आर्मी थी, नोमैडिक आर्मी का क्या सीन है भाई कि घोड़ा उठाया और तलवार लेके निकल पड़े, बाण वगैरह लेके निकल पड़े, कहीं पे भी अटैक करेंगे। अब इस आर्मी को नुकसान हो जाएगा किसी एक ऐसी पार्टी के अगेंस्ट जिसके इनकैंपमेंट्स फोर्टिफाइड हो। वैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि कोई किला है, कोई फोर्ट है, अब उस फोर्ट के ऊपर ये नोमैडिक होर्ड्स जब अटैक करने आएंगे तो कैसे जीतेंगे? फोर्ट को भेदोगे कैसे? ये तो एक बड़ी चीज है ना। और फोर्ट के ऊपर से खड़े होके नीचे तीर चढ़ रहे होंगे, गोले चल रहे होंगे। तो यहां पे Genghis Khan ने सीज इंजन्स और नाफ्ता बॉम्बार्डमेंट की टेक्निक सीखी थी। तो सामने हेवीली फोर्टिफाइड इनकैपमेंट्स के ऊपर बम्बार्डमेंट करके उनकी सिक्योरिटी को तोड़ के उसके अंदर घुस के उसको हराना, इस स्ट्रेटजी में भी Genghis Khan ने बहुत जबरदस्त आप कह सकते हो प्रोग्रेस हासिल की थी। तो यहां पे मैंने आपको Genghis Khan की बात बताई, इसका बर्थ हुआ था ग्यारह सौ सड़सठ में। आगे मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे जो चंगेज खान था, ओवरऑल इसकी जो लीनिएज थी मंगोलों की वो कैसे आगे बढ़ी। मैंने आपको पहले ही बताया था कि सेंट्रल एशियन स्टेपीज में बहुत सी लीनेजेस आई हैं, बहुत सी कन्फेडरेसीज आई हैं, लेकिन किसी भी कन्फेडरेसी का सक्सेसर इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ जितने चंगेज खान के सक्सेसर सक्सेसफुल होंगे और एक बड़ा मंगोलियन एम्पायर स्थापित करेंगे। ये जो आप मैप देख रहे हैं ना, इस मैप में जितना भी हरा रंग का इलाका आपको नजर आ रहा है टोटल, हल्का हरा भी, वहां वहां तक मंगोलों का राज था, समझ गए। तो इस वीडियो को कंटिन्यू करूंगा अगले बार में, मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या लीनिएज थी इन मंगोल्स की। Thank you for watching friends. यहां पे मैंने चंगेज खान की इंडिविजुअल अटेनमेंट्स के बारे में बात की है। वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा देना दोस्तों, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए अगर करना चाहें। If possible please click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खाता बंद मिलती है। Have a great day, पढ़ते लिखते रहिए, गुड बाय।